वेलकम टू पृतिवाक्तेशन प्रेंट्स आज मैं आपको बताऊंगे कुर्ती की कटिंग करना और शाथी साथ इसकी स्टीज करना तो यह देखिए इसमें मैंने फूल सिल्प लगाया है और इसका बैने जो गला पनाये वो पैटन की मतलब से बनाया है और इसमें पैटन की म उस्टीजिंग कंदा अब आ खत्रोंग डया है को जाएगा कि हमने फ्रेंटक मारफ अब करनाया हैान उस्टीज तरी के यह तो हमिदेखिए आब को सब्सक्राइब कृक्त यह 17GL इसक चार्टीशन आब हुआया अग्सधा से अब तुस रिकॉर्डिंग रख लें गंदा हम रखेंगे 7 इंच यहां पर गंदा रखेंगे और इसका आमोल रखेंगे 5-3 तरीके से आप कि आप कि आप कि अहां करेंगे 14 इंच यह कमारे के लाइन बना भी मैं फिटन तो यह हमारे 14 इंच हो गया ताड़े तीरे 14 आप रख सकते हैं उसका हम 11 रखेंगे इसके चोड़ाई और फिर नीचे का हम जो राउंड है गेरे का राउंड है वह हम रखेंगे 12 इंच पार उसका तिसकल के मदद से मिस्तिके से लाईन को अटाच कर लेंगे यह देखी चिस्तिके समय अटाच कर रही है करまद कर दो कि judgment कि अ है कि देख़्िए देखिए हमारी कट्टिल लाइंग सोच चुका है यह हमारी कट्टिल लाइंग मिलनाना अब हम अपनी अपनी लाइन बनाएंगे तो फिटेंग लाइन देखें में इस्तरी किस बनाएंगे साध नौपे हमें रखना है अपना चेस्ट और नौपे रखना है वेस्ट यानि की कमर यह देके कमर का मांक है हम हीप लाइन बनाएंगे तो हीप लाइन हमारी यह यह देखिए जाड़े नौइंच और हम नीचे कराउंट रखेंगे 11 इंच इस तरीके से और उसके बाद इसकेल की मदद से हम इसे भी मिला लेंगे कि जैसे हमने कट्लाइन को मिलाया इसके अमूल हम इस तरीकेस बनाएंगे इंची टेप की मदद से हमें आमोल थोड़ा तिक्षा बनाना यह देखिए उपा से रखेंगे तो थोड़ा तिके रखेंगे शाड़े साथ पी यह देखिए तिक्का मैने रख्खा है इसकेल और इस इससे करके स्टेट लाइन कीचा है उसके बदšभ ऑमोलड किया है maior जिए LIVE कि यहानरा मोल गॉर्ख चुका है है अब सभी म HP कट कर लेते हैं तो मैंने पहले बताया थांखो कि हमारे कटिल नियंग सबसे पहले मैंने बनाया तो यह हमारी फ्रोस्ट वाली जो उपर वाली है वह हमारी कटिल लाइन है उसे हम कट कर लेंगे कि अर्ट जुआ है कि कट करने के बाद हम इसमें नौच करने सान लगा लेंगे जिससे मां से लाइब करते समय परशानीन और हमें पता चले कि हमें कौन से सक इस तरीके से पकड़ना है तो यह से लाइक करने का आसां तरीका इसलिए इसंटे नौश लगा लेते हैं कि उसक्राइब अपने पैटर्ण को मिस्तरी के सिधा कर लेंगे और जो साइड में निसान लगा तो चौक का निसान वह हम इस साइड भी लाएंगे तो वह देखी हाथ की मदख से हम इस साइड में निसान लगा लेंगे जिसे में दुबारे इस इंची टेफ की मदख से ना लगाना पड़े यह बहुत ही तरीका है निसान इदूसरी पर लगाने का इस तरीके साब निसाल लाएंगे तो आपके सिटिंग निसान एक बराबर लगएगी कि अधान बनाते तो बैक्षाट के लिए हमने इस तरीके से बीज से फोल्ड कर लिए कपडा दो भाग में यह देखिए और जो उन्हें फ्रंट पार्ट बनाते उसका पैटन लेंगे उसको हम इस तरीके से अच्छे से से शेट करेंगे यह दिखिए यह हमने पैटन नरुम्हagar से उसके भाचे से सतना में चांड जबने लिए मुवा नावियोक्bon है ईसके उसके स्केल कि मतस्ति नीचे वाला इस सब बैक्साड चैट क्युद्वीग करूं कि हमें बैकच साइड में नीचे फोल्ड करना है और फ्रंड में यह नहीं फोल्ड करना क्यूंकि प्रेंड कि में हमारा लैस्ट लगा हुए अगर आपका लेस्ट नहीं लगा है तो आप सोनों साइड में फोल्ड करें जिजिए देखे हमारी हम स्केल के मतलद से एक या डेड़ इंच एंशब रखेंगे उसके बाद इसे तरी के समाक कर लेंगे माख करने के बाद हम क्ट करे करेंगे कि आप मोल की पास आते हुए देखिए हमें कैसे कट करना हमें थोड़ा आधा इंच इस्ट्रा कट करना है आमोल एक बराबर नहीं कट करना है आप देख जब घुआ हम कुरती का पैटन कट करते हैं तो फ्रेंट और बैक्सैड पैटे व्यक्ति हैं बैक्साइड अमोल कटता हैं और ऑग्साइड में आधी तो पाइटन को चार फोल्ड कर लेना यह दू फोल्ड किया उसके बाद हमने चार फोल्ड कर लिया अब यहां पर हम इस तरीकर से फोल्ड कर लेंगे अगर आपके कपड़ें ज्यादे स्टीकें से तो आप प्रेस भी कर सकते हैं तो मैंने यह प्रेस नहीं किया है उसके बाद इंची टेप की मतर से नाप लेंगे तो हमें 16 इंच का स्वीट चाहिए तो हमने यहां 17 इंच रखा है एक इंच हमारी मार्जिंग के लिए तो यह द आप इंच पर रखा है और इस साइट से मैं उपर से मैंने रखा है पहले माप बताते हो तो यहां पर चोड़ाई मैंने इसका 9 इंच रखा है और देखें नीचे से हमारा है 14 इंच दूसरे साइट से और से भी स्केल की मदद से स्ट्रेट लाइन खिच लेंगे तो यह है अब अब करेंगे और अब आपकर ने बाते हैं तो आप ध्यान देशा करते हैं कि हमें दोनों पैटन को ध्यांस देखे कट करना है तो यह देखिए इस तरी के सट्रेवन हमें कट करना उपर से उठाना है और निच्छे लाजाते में डाउन कर लेना यह हमारी एक इंच के लगबग में कट कर है तो इस तरीक से में कट कर ले ना चलते यह मारे अपने पैट कट हुआ चुकर अब हम चलते आपने गला बनारें कि यूदो किस और ही कि यह मैं ने पेपर को यूई का यूंस कि है hidden कि अमारा यहां पर पान का अकार का डिजाइन ड्रॉक किया है अपने चौक के मिदद से वह आप देखिए तो यहां मैंने अपने पान के अकार का डिजाइन ड्रॉक किया है कि यह देखिए इस तरीके से Неugood कि इस तरीके से हम इसे कट कर लेय tent अगर आपको जोड़ द। आप वह भी ड्रॉक कर सकते। नहीं तो आप यह बहुत पान के पते के डिजाइन ड्रॉक करें इस तरीके से आप अपना गला बनाएंगे यह तो हमसे कट कर लेते हैं के इस तरीके से हमारा पैटन कटी हो चुका है अब इसको पक्रम पे चिपकाएंगे इस बक्रम को तो देखिए हमने कप्ड़ा लिया से आप प्रेस की मदद से को चिपका लेंगे तो कटिंग में आदी इंच एक इंच की मालिंग दे करना है उसी सेप में तो मारे कटिंग हो चुकी है अब चलिए इसको स्टीज करते हैं तो स्टीज करने से पहले हम पहले अपने जो जहां माई लगाना है है और चौकी मताश्म में निसान लगाएंगे तु यह द इस तरीक में वीडियो में दिताने केसी दिखा도 करेंगे और इसकी चारो वर्ट में स्लाइ करेंगे अब देखिए इस पैटन को सिलाइ और इसे भी से फोल्ड कर देंगे और इसमी चौक मतब्स निसान लगा देंगे क्योंकि हमें सेंटर में लगाना है जिससे हमारा कप्टा इदर उदर नाज है इसलिए हम इसलिए निसान लगाते हैं तो देखिए इनिसान लग चुका है और पॉब्स नखीक अब इसलिए तो आभ एम से ओपिन नंडली के निसान लगा है इस तरीके से पैटन रखना हुआ और इसके ऊपर बगर रखना वाला इक जो ऑने पैटन दया कर पैटन IHow required अगर आपके पास में मैं सेंटर में मिलाकर अन्रैक्ड कर्सक्ते नहीं है तो आब इस तरी के सीलाई का यूज कर सकते हैं तो मेरे पास भी नहीं तो हम से सिफ लाई यूज कर रहे हैं यह देखिए इस लाइन को हमें नीचे वाले लाइन से मिला कर स्टीश करना है और एक पर हमें रिटन भी लेकर जाएंगे हमारी चाहिए हो चुक है अब देखिए हमें इसको साइड में सुलाई आप ध्यान से देखें कैसे मैं कर रहे हूं इस के मैं एक सूत चोड़के करनी है क्योंकि हमें से पलतना है और पलतने का साथ हमें इसे बकरम से इस बगर्ब्च्छ में करना है में पैपिंग भी बनाना है तो आप इस बात का ध्यान दें कि मैं एक और दू सूट छोड़ की स्लाइश लानी है पेपर पिस्टिं से दूरी एक या दो सूट की तखें मैं वीडियो में बहुत ही पास से लिया कि आपको दिखा रही हूँ आप नहीं से पास से देखें इसमें मैं आपको पास से दिखेगा कि मैंने स्लाइक का से किया है और इसी तरीके सा आप भी स्लाइक करें कि अग्या तो चलिए हमारी यहां से लाई हो चुकी अब हमसे कट कर लेते हैं अंदर को जो कप्टाव से हम कट करेंगे तो ध्यान दे कटिंग के लिए में थोड़ा मार्जिंग देना यह देखिए इस तरीके सा मार्जिंग देना और हमार कट लाइन करना है कि हमार थ्रेट ना कड़ो और बिना थ्रेट को समाल के हमें कट करना है उसके बाद हम इसके कटिंग होने के बाद यह देखिए कटिंग हो चुके हम हलका हलका नौच का निसान लगाएंगे इससे पल्टी करने में आसानी हूँ तो देखिए हमने निसान लगा लिया है अब हम इसे पल्टी करेंगे तो पल्टी करते इसमें ध्यान कि हमें का से पल्टी करना है हमें इसी से बातिंग भी बनाना है कि अपर लाएंगे कपटे को अंदर का जो पक्राम से उपर लाएंगे तो यहां थोड़ा से बक्राम उपर आ रहा है इससे मारी पाइपिंग का भी जोका जाएगा और हमें अलग से पाइपिंग जोड़ने की जिरोद भी नहीं पड़ेगी इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको दोनों हो जाएगा गला की फिनिशिंग हो जाएगे साथी साथ पाइपिंग भी अच्छा से लग जाएगा पाइपिंग का भी लोग देगा इस तरीके से में मिडल में आते समय अपते हैंड़े इस तरीके से में मिडल में पल्टी करना है तो आप मेरे जबाय सेंटर में तो आप ध्यान दे इस तरीके से आप इसको अच्छे से हातों से पकड़ के पल्टी करें करें तो यह देखिए हमार से लाइब हो चुकी है अब इसे हम उपन करके दिखाते हैं यह देखिए बहुती प्यारा बना है हमें अलग से पाइपिन लगाने की विज़ बत लिए हमरा गला फिनिशिंग हो गया और साथ पाइपिन लग गया तो चलिए अब हम उपना बैक्श हमें 20 से फोल्ड कर लिया जैसे हमें फ्रंट साथ फोल्ड किया था तो इसमें हम गला बनाते हैं सबसे पहले तो गला हम धाई इंज पर रखेंगे यह दिखिए रखना है और इसकी लंबाई आपको इतना चाहिए उतना रख सकते तो मुझे यहां पर पांच इंज की लंब तो हमें इसी तरीके से कट भी कर लेना और कट करके इसको अलग कर लेना है कर दे लए ने आप अधि करने के लिए मैंने उस इ acost lease कीया और तीरह उसे कट कर लिया दिघरे में तरीके से उनने कट कर लिया अब इस रख कर अब कर ये दो येलिकिके मला चुकिये हम्ने गरत कर निसान लगा लिया अब हम देकर इसको परभी एक असानी हो और इसका स्थेस्हें से जएं पूर्टे कुरा करेंगे तो पुल्टे करने इसके पने पैट्णी पनीटेस्टि करें इसकी पैट्ण पर्टी करें अब बाहर कप्डा अंदर क् thoughtful है अंगeltर का मरे सलाई हो चुकति देखिया इसका हमारे वेह से साथ ट्यार हो गया है सकते ह Tip करेंगे तो यहां ज़ल। स्थे किस को सपरणाई करेंगे यहां हो थिन किस पार चरहा definitive करेंगे की है। के लइन की मैंने जूसे मेरी बताया थीक के लास्ट के लास्ट तक ही McNamak का अती वे आने के बाद हमें धागा कटने करना का वापस इडाण लेकर जाना यह यह देखिए इस तर्यकहर 되고 साऑट कर पिटिंग देड़ना और तो नीचता हमें उसके अनुख अपना चोक इतना बनाएंगे कि मे देखे लिए आफ this लिक बनाने के लिए मिस तरीय में में व्यक्षा आशा से अच्छी वाला सीर से लोला हिएbert अजय में दोड़ से लिए जुसा सहरे ले ऊच्छे हां विल्द मैं यह देखे इस तरीके से निसान लगाना यह निसान हम इसले लगा रहे है क्योंकि हमारा इस्टक अपर अंदर ना जाए जितना हमें चाहिए उतना ही जाए तो इसलिए हम इस तरीके से निसान लगा लेंगे उसके बाद ऐसे फोल्ड करेंगे जैसे मैं यहां फोल्ड करी हूं इसके बाद हम एक स्लाइच लाएंगे आप स्लाइड यहान देख कि हमें किस तरीके से स्लाइच चलाना इसी तरीके से अगर आप स्लाइच लाएंगे आपका चॉक बहुत ही अच्छे से बनेगा और कई कभी ओपर नीचे नहीं होगा कि अधिता है झाल झाल तो लास्ट बार्दिक बाद हमें सिलाई को तोड़ना नहीं रागा को हमें नीचे वाले साइक सीरे में भी सिलाई चाप चलानी है जिससे हमारा यह रेडिमेट लूप दे तो आपने देखा हुगा रेडिमेट कुरतियों में इस तरीके से दो चाप चले होते हैं सेम उसी तर दोनों सिलाई के डॉट चॉक बना लेना है तो चलिए हम ठागा कट कर लेते हैं अब हम पीछे का बैक साइड भी चॉक कैसे बनाएंगे वह आपको बता रहे हैं तो यह देखिए इस तरीके समय फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद यहां पर यह स्ट्रा है तो इसे हम चॉक से माप कर लेंगे और जितना एस्टा रागा उसी को फोल्ड करेंगे इसी तरीके समय दोनों सिरी में अपना इसान लगा लेंगे तो इस तरीके समय सेस्ट इस तरीके समय से मोड के एक शलाई और लेनी है इस तरीके समय अभी बनाया है वैसे नीचे कभी मोड लेना है प्रिगीति कमारा बन के त्यार हो चुका मैंने इसमें स्लिप की स्टिचिंग नहीं बता ही अगर आपको स्लिप की स्टिचिंग लेक नहीं है तो मैं लिंक वी डिस्टाप्सम दे दूँगी आप इपा ज़रू चेक कर ले अगर आपको आरे वीडियो पसंद है तो प्लिस लाइक करेंगा कमेंट करेंगा साथी साथ हमें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरू करेंगे वे लागिंग घंटी दबा दीजिएगा जिससे आपको निग अपडेट मिलते रहें आपको यह वीडियो कैसा लगा